बच्चो अब हम करेंगे question number 4 exercise 2.1 का question है कि right degree each of the following polynomial हमें इन सब की degree बताने कि इनके अंदर degree क्या है तो चलिए कर लेते हैं तो को यहाँ पर क्या है 5x q plus में 4x square plus 7x तो degree क्या होती है यहाँ पर जो सबसे बड़ी power होती है variable की वो इसकी degree होती है तो यहाँ पर देखो इसकी power है 1 इसकी 2 इसकी 3 तुम क्या कह Shyंगे बच्चो इसकी degree है वो कितनी है 3 ऐसे में निकाल लिए है यहाँ पर देखो 4 minus y square तो यहाँ पर देखो power क्या है 2 इधर क्या है 0 ठीक है जी तो यहाँ पर क्या हो गया तो इसकी power हम 2 highest है गला तो 2 बोलेंगे चलो जे ऐसी है 5T- मैंनस में अंडर रूट 7 तो दोखो इसको हम कैसे लिख सकते हैं 5T की पावर 1 माइनस में अंडर रूट 7 साथ में Y की पावर 0 ऐसे लिख सकते हैं क्यूंकि Y की पावर 0 मतलब 1 तो यहां पर पावर क्या हूँ तो यहाँ पर देखो, पावर क्या हो गई, वन हाइस हो गई, तो डिग्री भी इसकी बन हो जाएगी, यहाँ पर आजाएए, यहाँ पर है 3, अब इस 3 को बच्चों मैं ऐसे लिख सकता हूँ न, 3 के साथ कोई भी वेरेबल मान लिया, मैंने, x मान लिया, उसकी पावर जीरो, x पावर जीरो का मतलब 1, 1 multiply by 3, 3, तो यानि सेम वही चीज आ जाएगी, तो यहाँ पर हम क्या कहेंगे, इसकी डिग्री क्या है, जीरो, ठीक है न, तो यह हमारे पास क्या होगी, डिग्री जीरो, कभी आप सोचो उसमें तो कुछ है ही नहीं, तो छोड़ के आ जाओ, छोड में डाल दीजेगा, नहीं डाउट ओद प्लीज लाइक और शेर और सब्सक्राइब कर लिजे, थेंक यू